A very sweet good morning student. I am your EVS teacher Rifat Qazi. Hope you all are safe at home and enjoy your online classes. आपके फाइनल एग्जाम के लिए हमने अलेवन लेसन स्टार्ट किया था Our Earth And Its Neighbours, जो हमने 96 पेज तक पढ़ा था। आज भी हमने 96 पेज स्टार्ट करना है रिवॉल्यूशन से। रोटेशन आप सबने पढ़ा था। रोटेशन में था कि अर्थ अपने ही एक्सिस पे मूवमेंट करती है वेस्ट टू ईस्ट, जिससे क्या होता है कि डे एंड नाइट का आता है, दिन और रात बनते हैं। आज हम पढ़ेंगे रिवॉल्यूशन, जब अर्थ सूरज का पूरा चक्कर निकालती है और वहाँ से क्या होता है, पूरा वन ईयर बनता है। The other movement of the earth, एक तो मूवमेंट होगी ना रोटेशन, दूसरी मूवमेंट कौन सी है, revolution. While the earth spin on it axis it also goes around the sun and a fix path. उसने जो सूरज के आगे पीछे उसने जो घूमना होता है वो भी अपने फिक्स एक्सिस में ही करती है, एक ही रास्ता रखा है उसने, उसी रास्ते पे वो उसके आगे पीछे चक्कर लगाती है। वो एक फिक्स पाथ है, फिक्स रास्ता है, वो आगे पीछे नहीं भटकेगी, वो हमेशा उसी जगह से ही चक्कर लगाएगी सूरज का पूरा। This fix path is called orbit. इस फिक्स पाथ को क्या बोलते हैं, orbit. The time taken by the earth to complete one revolution, एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में धरती को, सूरज को जब पूरा गोलाई से उसको चक्कर लगा के फिर से उस जगह पर आके खड़े होने में उसको लगता है one year three sixty five days and one point four. ये जो वन पॉइंट फोर होता है ना, यही आपका चार साल के बाद लीप ईयर बनता है। हाफ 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 जुड़ के एक पूरा दिन बनता है जो फरवरी में ट्वेंटी नाइन फेब होता है। This time taken by the earth to complete one revolution around the sun in three sixty five and half one point four days. तो आप सबको पता चला फिक्स पाथ को हम क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। कहता है a word to know fix path, a path which does not change. Fix path का मतलब होता है जो कभी भी चेंज नहीं हो सकता। जैसे the sun, the sun is very big ball of the hot gases. सूरज क्या है, बहुत सारी गैसों का हॉट बॉल, गर्म उबलता हुआ, जहाँ कोई नहीं जा सकता। It is a star close to the earth. ये वो स्टार है जो दुनिया, धरती के सबसे क्लोज है। क्लोज होने के बाद भी हज़ारों करोड़ों लाइट ईयर दूर है ये। It is own light and heat. इसके पास अपनी रोशनी है और अपनी गर्मी है जो पूरी धरती को ये देता है, जिससे धूप भी होती है और रोशनी भी होती है। नेक्स्ट आ जाइए 97 पेज पे। The earth and the other planets goes around the sun. जो एट अदर प्लैनेट्स हैं अर्थ को छोड़ के, जो सेवन और प्लैनेट्स हैं वो सब भी यही अपने फिक्स पाथ पर सूरज के आगे पीछे घूमते हैं, वो भी इसी तरह से राउंड लगाते हैं और हर किसी को अपने अपना हिसाब का टाइम लगता है। They get some of the sun heat and light. इन सबको सूरज की धूप और लाइट मिलती है, किसी को ज़्यादा किसी को कम। जो सूरज के ज़्यादा पास है उनको ज़्यादा मिलती है, जो सूरज से दूर है उनको कम मिलती है। The temperature of the sun surface is about five five thousand four hundred Celsius degree. इतनी गर्मी है कहाँ पर, सूरज में।
On a very hot day, और ये बहुत ज़्यादा गर्म दिन होता है। The temperature on the earth can be goes fifty degree, और अर्थ तक कितना पहुँचता है? सिर्फ फिफ्टी डिग्री है। कितना है आप देख सकते हैं, और पहुँचता कितना कम है। ओरल क्वेश्चन है, चूज़ द करेक्ट आंसर। ये सारे आप लर्न किया करें और उतारे करें अपनी कॉपी पर। The sun and the dash planet together first, कितने प्लेनेट है? Eight. The earth spin from, spin कहाँ से करती है? नॉ पूछता है west to east, east to west, north to south, west to east. Day and night are cause due to, day और नाइट किसकी वजह से आते हैं? रोटेशन की वजह, रेवोल्यूशन की वजह से क्या आता है? पूरा साल। तो हम इसमें रोटेशन को ऐड करेंगे, हमें डे नाइट बताना है। अब हम पढ़ेंगे the moon. Moon क्या है? चाँद। The moon is a natural satellite of the earth because it moves around the earth. Moon एक नेचुरल सैटेलाइट है जो अर्थ के आगे पीछे घूमती है, ना कि सूरज के। अब देखिए इसको नेचुरल सैटेलाइट बोला है तो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स भी होंगी। आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स वो होती हैं जिन्हें हमारे साइंटिस्ट भेजते हैं अर्थ को देखने के लिए कि अर्थ पर क्या-क्या हो रहा है। तो नेचुरल वो भी क्या करती है, वो नेचुरल सॉरी आर्टिफिशियल सैटेलाइट वो भी अर्थ के ही आगे पीछे घूमती है। वैसे ये नेचुरल सैटेलाइट कौन है? मून, जो अर्थ के आगे पीछे घूमती है। The moon completes one rotation on its axis twenty seven one point days. जो मून होता है ना वो क्या करता है, अर्थ पर अपनी रोटेशन, आपको पता है रोटेशन अपने फिक्स पॉइंट पर होती है, वो कितने टाइम में कितने दिन लगाता है? Twenty seven upon one point three days लगाता है। It take the same time to complete one revolution around the earth, और उतना ही टाइम ये किस में लगाता है? एक साल पूरा करने में, रेवोल्यूशन पूरा चक्कर लगाने में भी उतने ही दिन लगाता है। The moon is about three lakh eighty four thousand four hundred kilometre away from the earth. जो चाँद है वो दुनिया से कितना दूर है, आपको मैंने डिस्टेंस पढ़ के बता दिया, इस डिस्टेंस को याद रखना। Three lakh eighty four thousand four hundred kilometre दूरी है चाँद और दुनिया की, अर्थ की। It has no life, वहाँ कोई लाइफ नहीं है। It on and shines only because it reflect the light of the sun. ये कैसे चमकता है और कैसे शाइन करता है? सिर्फ और सिर्फ सूरज की लाइट की मदद से। जब सूरज की परछाई इस पर पड़ती है ये चमक उठता है, इसकी खुद की कोई लाइट नहीं है। From the earth we see only those part of the moon that are lit by the sun. क्या होता है, हम क्या करते हैं, हम, जो अर्थ से हम जब भी देखते हैं चाँद को, आपने देखा होगा कभी चाँद छोटा होता है, कभी और थोड़ा बड़ा, थोड़ा और बड़ा, ये सब सूरज की जैसे जैसे सूरज की रोशनी उस पर पड़ती है ना, वैसे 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 वो दिखता है। लास्ट में जब पूरी रोशनी पड़ती है तो हमें पूरा चाँद दिखता है। असल में जो भी हमें चाँद की शेप्स दिखती रहती हैं वो सब सूरज की लाइट की वजह से ही आती हैं, जितनी जितनी लाइट उसको मिलती है। Due to change in the position of the earth, जैसे जैसे अर्थ अपनी पोजीशन चेंज कर रही थी, क्योंकि ये अर्थ का रोटेशन और रेवोल्यूशन करता है, तो जैसे जैसे अर्थ घूम रही होती है वैसे वैसे इसको भी लाइट मिलती रहती है उस पोजीशन की वजह से। The moon, the moon appear To the change its shape, और ऐसे ही चाँद अपनी शेप को चेंज करता रहता है। इन फिगर 11.12, आपको 11.12 से पता चलेगा इसमें क्या, ये आ गया फेसेस ऑफ मून, ये अर्थ है। अब आप देख सकते हैं कि ये सामने सन की रोशनी दिख रही है जो अर्थ पर पड़ रही है, और ये जहाँ जहाँ चाँद घूमता चलेगा वैसे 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 चाँद को क्या होता है, रोशनी मिलती है। और लास्ट में जब पूरी अर्थ से वो सामने आ जाता है अर्थ के, जहाँ पर सूरज की रोशनी ज़्यादा पड़ती है वहाँ आ जाता है फुल मून। इस तरह से मदद, सूरज की मदद से ये हाफ से फुल में आ जाता है। The circle around the earth shows the shape of the moon in different position. जो आप ये पिक्चर में देख रहे हैं वो बता रहा है आपको कैसे चाँद घटता है और बढ़ता है। When the moon is between the earth and the sun, we do not see it all at. जब वो चाँद जो है सूरज और धरती के बीच में होता है तब हमें वो पूरा नहीं दिखता। This is called the new moon, हम उसको बोलते हैं न्यू मून। जब नहीं बिल्कुल छोटा सा, जब हम रोज़े होते हैं, जब ईद का चाँद देखते हैं वो कितना छोटा सा होता है। वो पोजीशन क्यों बनती है? जब वो अर्थ और सन के बीच में होता है, इसीलिए उसका नाम दिया गया है new moon. Position A in the figure, position A को देखिए आप, इसमें देखिए बिल्कुल नया चाँद निकला हुआ है जो बिल्कुल दोनों के बीच में है। In two और three days time the moon look like, थोड़ा जब दो चार दिन हो जाते हैं तो थोड़ा चाँद और बड़ा लगने लगता है। This is the crescent moon, इसको अलग अलग शेप के अलग अलग नाम है, आपको सब लर्न करने हैं। न्यू मून आ गया, क्रिसेंट मून आ गया। विद इन ए वीक, एक हफ्ता जब हो जाता है, we see half of the moon, हमें आधा चाँद दिखने लगता है। Call the first quarter. When we see more than half of the moon, जब हमें फर्स्ट क्वार्टर के बाद और मून दिखने लगता है तो हम उसको बोलते हैं it is called the gibbous moon. वो हो जाता है, उस मून को हम बोलेंगे gibbous moon. In two weeks time we see the full moon, और जब दो हफ्ते से ऊपर हो जाता है तो हमें क्या दिखता है, फुल मून, जिसमें पोजीशन बी में आप देख रहे हैं 11.12 फिगर में। आप सबको पता चला कि मून की अपनी कोई लाइट नहीं है और मून क्या करता है, किसकी हेल्प से लाइट देता है, सूरज की। और उसको क्या होता है, वो रोटेशन तो अर्थ की करता है और रेवोल्यूशन भी अर्थ की करता है, पर जैसे जैसे अर्थ उससे हटती रहती है वैसे वैसे उसको सन की रोशनी मिलती है, जैसे वो हाफ से फुल हो जाता है और रोशनी भी वो सन से ही लेता है। अब हम पढ़ेंगे स्टार्स। आप सबको पता है तारे, आप सबने बहुत सारे तारे भी देखे होंगे आसमान पे। Stars are huge heavenly bodies, ये बहुत बड़ी बॉडीज़ हैं, हेवली बॉडी हैं, ये सूरज से भी बड़ी हैं पर दूर होने की वजह से हमें बहुत छोटी दिखती हैं। That a light of their own, और इनकी अपनी लाइट होती है जो सूरज से भी ज़्यादा होती है। फॉर थाउजेंड ऑफ ईयर, कई हज़ारों साल पहले people have enjoy watching the star, लोग तारों को देखने में बड़ा मज़ा आता था।
Some star for pattern in the sky, कुछ चीज़ें बनी होती है, कभी कोई शक्ल बनी होती है, कभी कुछ बना होता है। हम भी जब तारों को देखते हैं तो कितनी सारी हम उसमें अलग अलग पैटर्न बनाते हैं, जैसे मोबाइल में भी पैटर्न बने होते हैं वैसे ही। One group of the star appear in the shape of hunter, कुछ ऐसा लगता है कोई हंट कर रहा है, हंटर की शेप की बना है। Another outline of the line and so on, और कुछ ऐसा लगता है जैसे कोई लाइन है, कोई शेर बना हुआ है। These group of star, जब अलग अलग ग्रुप शक्लें बनाते हैं, अलग अलग चीज़ें दिखती हैं, तो उस ग्रुप को क्या बोलते हैं? और कंस्टलेशंस, कंस्टलेशंस बोलते हैं। There are about eighty eight different constellation, अलग एटी एट अलग अलग किस्म की ग्रुप होते हैं, अलग अलग शक्लें बनती हैं आसमान पे जहाँ पर तारे होते हैं, तो उन सब ग्रुपों को बोलते हैं कंस्टलेशंस। 88 डिफरेंट टाइप के कंस्टलेशन होते हैं तारों के, अलग अलग मतलब पैटर्न है। Some of the constellations are Ursus Major, जैसे ये शक्ल बनाई, इस टाइप की शक्ल बनी होती है, लगता है कि ग्रेट बियर कोई बड़ा सा भालू है। उसके बाद आ गया स्कॉर्पियस, स्कॉर्पियो पिन होता है, स्कॉर्पियस होता है। आ, उसके बाद आ गया ओरियन, हंटर की शेप में होगा, लियो लाइन की शेप में होगा। On the clear steady night try to identify the different constellation. आप क्या कीजिए, जब क्लियर नाइट हो, जिस दिन काली डार्क नाइट हो और उसमें तारे चमक रहे हो, तो आप इन शेपों को वहाँ पर खुद इमेजिन कर सकते हो। सम कंस्टलेशन जो नीचे पिक्चर बनी है, इन सब पिक्चरों के जो स्टिकर चिपकाई है और इनके नाम भी लिखिए, या तो ड्राइंग कीजिए इसकी। इंडियन एस्ट्रोनॉमर, एक इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे जिन्होंने इस बारे में पूरी सर्च की थी। इन्होंने क्या क्या बताया हम वो पढ़ेंगे। आर्यभट्टा, ये इनकी पिक्चर है 11.14 में। Astronomer are people who study the sun, वो लोग जो सूरज की, the moon and the star and the planet. Astronomer हम किसको बोलेंगे? जो चाँद, सूरज, प्लैनेट और स्टारों की स्टडी करते हैं, उनके बारे में नॉलेज गेन करते हैं और हमें बताते हैं। About fifty to hundred year ago, 1500 साल पहले, there live in our country astronomer, हमारे कंट्री के एस्ट्रोनॉमर थे जिनका नाम था Aryabhata. He studies and talk astronomy and mathematics, जिन्होंने मैथमेटिक बनाया और एस्ट्रोनॉमी हमें मतलब यूनिवर्स के बारे में बहुत सारी बातें बताई। He was the first man to tell us that the earth is round and it rotates on it axis. वही थे जिन्होंने पहली बार बताया था कि जो धरती है वो राउंड में है, गोलाई में है और रोटेट करती है अपनी ही जगह में, जिससे दिन और रात बनते हैं। He also told us that moon does not have its own light and it shines when sunlight fallen on. उन्होंने हमें यह भी बताया था कि चाँद की अपनी कोई रोशनी नहीं, जब सूरज की रोशनी उस पर पड़ती है तब वो चमकता है। उसके बाद आ गया वराहमिहिर। वराहमिहिर उस बंदे को बोलते हैं जो हमें यूनिवर्स और स्टार वगैरह के बारे में बताते हैं।
Was another astronomer, वो भी एक एस्ट्रोनॉमर थे who live during the Aryabhata time. जब आर्यभट्टा का टाइम था तभी वो रहते थे। वराहमिहिर वो नाम था उनका। He was a scholar and rotate and wrote many books. वो एक स्कॉलर थे और उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी मून के बारे में, स्टार के बारे में, प्लेनेट के बारे में, यूनिवर्स के बारे में, सब चीज़ों के बारे में। और एक और थे Bhaskar, too was the astronomer. Bhaskar भी एक एस्ट्रोनॉमर थे जिन्होंने हमें यूनिवर्स के बारे में बताया। He live about 900 year ago, वो 900 साल पहले रहते थे। He discover a method to work out how planet move. उन्होंने वो मेथड निकाला, डिस्कवर किया कि प्लेनेट कैसे मूव करते हैं। Have you seen the Jantar Mantar in Delhi और जयपुर? आपने जंतर मंतर देखा है जो दिल्ली या जयपुर में? Swami Jai Singh the king of the Amber build to study star. ये इसलिए बना था कि स्टार की स्टडी को पता लगे, उसको किया जाए। Some instructions, some instruments made of lime and plaster even today can help measure time and position of the star. Limes की कुछ लाइमस्टोन होते हैं, उनकी कुछ प्लास्टर की ऐसी चीज़ें बनाई गई जंतर मंतर में जो टाइम को मेज़र करे और तारों की पोजीशन को समझे। देखिए इस पिक्चर्स को बनाइए, इनमें देखिए एस्ट्रोनॉमर के याद नाम याद किए सबके, और इसमें से आप क्या कीजिए, मून की जो अलग अलग नाम है उनको देखें और वो जो ओरल क्वेश्चन उसको कीजिए। और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसकी एक्सरसाइज करवाऊंगी। होप यू अंडरस्टैंड। अल्लाह हाफिज़।